अधा आपन लाइब्रेरी क्लासेस चा चाप्टर मधे अनिखीन कहीं उधारने पाऊ अच्चे उधारने राइटे प्रोग्राम इन जावा टू जनेरेट टेन केरेक्टर्स बेट्वीन कैपिटल ए टू कैपिटल जे रेंडमली या साथे आपन मैथ.random या फंक्शन चा क्यों या मेथड़ चा उप्योग करू तुम्हाला है महाई तसेल कि कैपिटल ए टू कैपिटल जेड़ साथे आसकी कोड है 65 तिल 90 जार तुम्ही मैथ.random या मेथड़ चा उप्योग केला तर तुम्हाला शुन्य ते एक पेक्शा लहान असलेली एकादी फ्रैक्शनल नंबर मिलते 27 केरेक्टर सस्तत इंग्लीश अल्फाबेट्स मधे त्यामले आपन याला 27 ने मल्टिप्लाय करू मैथ.random मधिल सगलयात लहान नंबर जो है तो 0 असो शकतो तर 0 अला 27 ने मल्टिप्लाय के लिए तो 0 असलेली तयाचा जर इंटीजर काड़ला तर रिजल्टिंग नंबर जो है तो 25 असलेली त्यामले आपनले या equation मले 0 अपासुन 25 परेंद्चे random नंबर मिलू शकतत त्याट आप्टियाला पाहिजेत का है एक पासुन ते 27 परेंचे random नंबर्स पाहिजेत त्याशाठे आपन या श्योटी 1 एड करू तर एक एड के लिए आपने आपने ला एक ते सहवीस चे रैंडम नंबर्स में ती लानी ते एन या इंटीजर वेरेबल मदे स्टोर के लिए दातील अथा त्या नंतर या नंबर मदे आपन शिक्स्टीफोर एड करू जर पहला नंबर एक असेल तर एक अधिक चौंसस्थ मजे पासस्थ होईल त अधिक रता पने आपने याला आसकी मदे एक नंद कोरू शक्तो के हाएग क्यरेक्टर वेरेबला है के इस इकल टु केरेक्टर ओफ इन ब्रैकेट अन प्लस सिक्स्टीफोर तो या तिकनी अपलेला आशारी तिने capital A to capital Z मदेल random characters या ठिकानी display धले दिसुने दिल अता BlueJay चे compiler रुगड़ा आणि तेच्या मदे new class वर क्लिक करा आणि open जालेल या program ला random असे नाओ दिया हा program तुम्हला या वीडियो चा काली comment मदे मिलेल हापला example number 7 आए तो तितुन तुम्ही कॉपी करून BlueJay चे compiler मदे पेस्ट कुर शक्ता अता आपन फ्रोग्राम पहू class random public static वाइड मेन chark character variable int n integer variable system.out.println the random characters are for int i is equal to 1 i is less than or equal to 20 i double plus या ठिकानी आपन for loop मदे आई नावाचा integer variable आपर लेला है तुम्ही याचे variable चे declaration जी आए ये शुरुवाति ला देखिल कुरू शक्ता बंजे integer i,n लिहुन तुम्ही याच्छा declaration कुरू शक्ता तुम्ही याठीकानी तुम्ही डाइरेक्ट i चा वापर कुरू शक्ता पंजर declaration के लेले नसेल तुम्हाल डाइरेक्टली फार लूप मदे i9 चा integer variable अपराइचा असेल तुम्ही लूप मदे देखिल ताला declare कुरू शक्ता तुम्ही याच्छा तुम्ही याच्छा value एक पासोन 20 परेंत iterate होईल धर्वेला तुम्ही याच्छा i2 value 1 पासोन 20 परेंत iterate होईल तर वाजो block of code है तो 20 वाजला run होईल और प्रत्यकड़ेला आप लेला एक नवीन random number मेल तो यहन मदे store केला जाईल तेचा मदे आपन 64 add करू, तर यह जा नंबर साय थे, एक पास उन्ते 26 परेंच अपलेला नंबर से में थेल, तर प्रत्य का मदे आपन 64 add कर दगेला नंतर, आपलेला एक अधा रेंडम करेक्टर चा आस्की कोड मिलेल, तर हाज आस्की कोड चाला आपन character मोदे convert करून तेला एका character variable मोदे store करतू, के हापला character variable हाए, अणि यह चामदे तो random character store चाले नंतर तेला display करने सथी, आपन print statement मोदे केचा आपर करतू, सिस्टीम डॉट आउट डॉट परिंटेल एन नंबर प्लस एन प्लस के अता आपन हाँ प्रोग्राम रन कुरूं पहुँ स्क्राम या शराज शेव खम पाइल तुम्हालाख छाली छास मेंस्टेक्स इरॉर्स मेसेज डीः म मुझतुर्र संफ और ब्ल्लूज चनष गरा आपनेर्न में विंडव है त्यानी रेंडम या आईकॉन वागिक्न कुरू एटी मेंड कलिक्न करा या टीक जा पासुन आपन बनो लेला जो चारेक्टर है तो पनिचे लिसुने तो इस सगले कैपिटल कैरेक्टर से तरशे रिजने आपन रेंडम कैरेक्टर्स जेनरेट करूशक तो ता अपले उधिल उदान पहु आ है एक्जांपल क्रमांग आठ राइट ए प्रोग्रामीन जावा प्रिंट लेटर्स फोम कैपिटल टू कैपिटल जैड अलांग विद धेर नुमरिक वैल्यूस अथा परेंत तुम्हाला है माहित जाला है सेल की कैपिटल ये प्वाशून कैपिटल जैड परेंत जे लेटर साहित टैंचे जा आज की कोड साहित 25 490 परेंत तर्याचा चे नियूमरिक वैल्यू जे 65 अनी 90 हैत का असे जर तुम्हाला वाटर ससेलता ते सुकी चे है करण नियूमरिक वैल्यू ही कंसेप्ट जी है जावा मदे ती आसकी कोड पेक्षा वेग लिया है एक अध्या कैरेक्टर ची नियूमरिक वैल्यू पाहने सा ठी अब लेला गेट नियूमरिक वैल्यू नावा चा फंक्षन चा के मां मेथड़ चा वापर करावा लागतो ही जी मेथड है ती कैरेक्टर या रैपर क्लास मदे दिसुने थे तुम्हाला जा कैरेक्टर ची नियूमरिक वैल्यू जानाई ची असेल ती तुम्हाला इथे आर्गुमेंट वन लिहावी लागेल तो या प्रोग्राम मदे आप लेला दोन गोश्टी कराए चे पहले अन्द आप लेला कैपिटल ए पसंद कैपिटल जड पर इंचे लेटर स्प्रिंट कराए चाहेत त्या सथे आपन फॉर लूप सा आपर करू फॉर आई इस एकल टो 65 आई इस लेस्दान एकल टो 90 आई डबल ब्लस तो जावेला आई 65 होसेल तेवह आपन च अर आफ आफ आई हीजर मेथड़ आपर ली तो 65 ला कैरेक्टर मदे कन्वर्ट केला सब करनांतर या केचा ओपर आपन या मेथड मदे करना रहोत कैरेक्टर डॉट गेट न्यूमरिक वैल्यू आफ के तो या ठीक आणि ए पास उन्ते जड़ परियांत चे क्यापेटल लेटर से तेंची न्यूमरिक वैल्यू अपलेला या मेथड मोले मिलेल ती वैल्यू जी आपन एन नावाच्या इंटीजर वैरिबल मदे स्टोर करू आणि रिजल्ट मदे कैरेक्टर अणि तेची करस्पोंडिंग न्यूमरिक वैल्यू दो दी आपन डिस्पे करू शक्तो अताब लुजेचे कंपालर उगड़ा आणि न्यू क्लासवर क्लिक करा आणि जो नवी देटा है आथा आपन प्रोग्राम पहू क्लास न्यूमरिक पबलिक स्टेटिक वाइड मेन चर के इंट आए कॉमा एन इते आपने करेक्टर वैरियेबल डिक्लेयर के ला या ठीकानी दोन इंटीजर वैरियेबल्स डिक्लेयर के ले सिस्टीम डॉट आउट डॉट डॉट लेटर्स एंड देयर न्यूमरिक वैल्यूज आर फॉर आई इकल टो 65 आई इस लेस जना इकल टो 90 आई डॉबल प्लस अनि हापला फॉर लूप है के इस इकल टो च एयर ओफ आए तो या ठीकानी हाजो आए जो आए जो आए तो 65 पासुन 90 पर्यंत इटरेट होतो अनि दर सब्सक्राइबल आए ची वैल्यूज आए ती या ठीकानी या एक्वेशन मदे उपर लिए जाते आणि या नंबर ला आपन केरेक्टर मुद एक नोट करतो आणि तो केरेक्टर आपन केरेक्टर वैरियूबल मुदे स्टोर करतो के नवा चा तो सगलेत पहले अंदर 65 आला तो आप लियाला इते ए मिलेल यहां के मोदे स्टोर जाला अथा आपन हाज वेरियेबल है तो character.getNumericValue या मेथड मोदे वापरण रहोत तो यहां ठीकनी आप लियाला यह चीजी NumericValue ती मिलेल तो आपन आसकी value पासून केरेक्टर मोदे कनोड करतो और यहां केरेक्टर तो यहां ठीकनी आप लियाला k मदे character में तो आणी यहन मदे तेची NumericValue में ते आणी k आणी यहन हे दोनी variables आपन रिजल्ट मोदे वापरुशकतो system.of.println NumericValue of k equals to n ठापन हा प्रोग्राम रन कुरूँ पाहू Class, Save, Compile, Class Compiled, No Syntax Errors ते नंतर हाप पेज ग्लोज करा आणी Numeric चा Class चा इकोन वर जाउन राइट क्लिक करा आणी वाइड मेन सेलेक्ट करा तर याठीकानी आपलेला एपासुन ते जड़ परेंत चे करेक्टर सानी तैंची NumericValue दिशने ताथ तर याठीकानी NumericValue of A is 10 अणी प्रत्यकानी एक एकने इंक्रेमेंट हो जाउन अपले जड़ ची NumericValue में ते 35 तर जाव मदे NumericValue जाएट त्या आजकी वेल्यू स्पेक्षा वेगला है तो येची आजकी वेल्यू असते 65 अणी येची NumericValue का आसते 10 तर आशे रितिन है आपन कोटल है केरेक्टर ची जी NumericValue आहे ती त्या फंक्शन चा वाबर करून काड़ू शकतो अणी लक्षा जरी ठेवाय चासे लतरी सोपा है Capital A ची NumericValue 10 आहे आणी Z ची 35 है अता आपन पुडचे उदारन पहू है या है एक्जम्पल नंबर 9 राइटे प्रोग्राम इन जावा टू डिस्प्ले अपर केस लेटर्स अलांग विट देयर लोवर केस लेटर्स इन टू डिफरेंट कोलम्स अता या ठीकानी Capital A 90 परेंट चे जे नंबर्स है ते Capital A पासुन Capital Z परेंट चे असकी एलियोज है आणी Small A to Small Z चे जे असकी एलियोज है त्या है 97 to 122 65 मदे पासस्थ मदे जर तुम्ही 32 एड के ले तर अपने लेटर्स अमिन तो 79 तर पासस्थ हा Capital A चा आसकी कोड़ा है 79 हा Small A चा आसकी कोड़ा चे जर तुम्हाले त्यान तर त्यान अंतर त्याला चा तुम्हाले त्याचा आपर अपर प्रोग्राम दे करुशक्तों पहले अपने पासुन जड़ परेंट चे Capital लेटर स्प्रिंट करने सथी एक फॉर लूप सा आपर करुशक्तों for int of i is equal to 65, i is less than or equal to 90, i double plus अनी char of i बंजे या नंबर ला अपन्छा केरेक्टर मुदे कनोट केले तर अपले ला Capital Letter मिले अनी त्यानंतर char of i plus 32 केले तर अपले ला या केरेक्टर चा स्मॉल लेटर मिले अनी दोधीजा मधे अपन थोड़ीशी स्पेस दिवशक्तों slash t लेले अस अपले अला या ठीकानी एक टाब यवड़ा स्पेस में वेतु तर अशरी तिने आपन एका कॉल्लम मदे Capital Letters अनी दुसर्या कॉलम मदे Small Letters प्रिंट कुरुशक्तों अनी जो नवीन प्रोग्राम उगडेल तेला Cased Letters असे नाओ दिया अनी तेचा मदे हा प्रोग्राम या वीडियो चा खली कॉमेंट्स बॉक्स मदुन कॉपी कुरून पेस्ट कुरुशक्ता आपला एक्जांपल नमबर नहीं ना है ता अपन प्रोग्राम पहू फाथ केस्ट लेटर्स पॉपलिक स्टैटिक वाइड मेंड सिस्टीम डॉट आउट डॉट प्रिंटले यान अपपर केस्टि लोरकेस तर अपन प्रिंट स्टेटमेंट मुधे जहां टेक्स्ट लेटो तेचा मदे slash teaser लेले तर अप लेला एक tab ud space या टिकानी generate होते त्यानन तर for int i is equal to 65 या टिकानी आया हा loop मदेश declare के लेला है i is less than or equal to 90 i double plus तर 65 बासून 90 परेंट अप लेला हा loop run कराईचा है system.out.print लेला slash t double quote मदे slash t लेला अप लेला tab ud space मेलेल plus char of i तर या ठीकानी i ची value 65 ला शुरू हो हील आणी प्रतेक लूप चा रनला एक ने increment हो हील तर पहले आंदा i will be 65 character i char of i के लेलास अप लेला capital a मेल आणी char of i plus 32 के लेलास अप लेला small a मेल तर capital a आणी small a हे दूनी एकाच लाइन मदे print हो तील अणी त्या दोनी चा मदे आपन दोन tab ud space या ठीकानी देतो तर अथा आपन हा प्रोग्रम रन कुरूँ पहु class save अणी चा नंतर compiler click करा class compiled no syntax errors अता hey page close करा अणी cased letters चा icon वर right click करा अणी wide main select करा तर या ठीकानी अप लेला अपर केस अणी lower case दोन कॉलम मदे अप लेला सर्वा अलफाबेट्स प्रिंट दाले ले दिसूत ये थात् अधिल उधारन पाहू या उधारन नंबर करमांक दाह राइट प्रोग्रामीं Java to print the following pattern a a b a b c a b c d a b c d e या ठीकानी पाच केरेक्टर से है एची वा आसकी हल्यों है पासस्ट तर पासस्ट सासस्ट तदूसस्ट आडूसस्ट अड़ूसस्ट तर नी 61 65 पासस्ट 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 परें तर अप्रला अपला for loop रन कारा वलागेल for i is equal to 65 i is less than or equal to 69 i double plus अणि या नंतर अपन एक inner loop तयार करू या ठीकानी i आणी j नावच्चे दोन integer variables अपन वापरता होत for j is equal to 65 i is less than or equal to i अपन इनर लूप मदे j ची जी अपर वेल्यों है ती i पसंट गेतो होत तर आही पहिलांदा पासस्ट असेल पासस्ट असेल पासस्ट असेल आप यला a मिलेल next iteration मदे आईची वल्यों 66 होईल 66 धालेन तर पासस्ट अनी 66 हा दोन वेल्यों आप लेले इथे मेतेल तर for loop मदे आपन system.or.print ch ar of j तर जे मदे जो कुटला नंबार सेल त्याला character मदे convert करून अपन प्रिंट करतो है तर print है एकास लाइन मदे print होते फक्त प्रिंट लेले आपने इता आणी या लूप चे बाहर यहून अपन प्रिंट ln लितो उजे एक लाइन प्रिंट करतो तर j मुळे ये प्रिंट होईल आणी print ln मोडे next line मदे अपला लूप जाई ता शेरी तिन आपन हाँ पैटर्न क्रियेट करूशकतो अथा ब्लूजे चे कंपालो रुगडा आणी new class वर क्लिक करा आणी जुन्नवीन प्रोग्राम तैयर होईल तेला pattern नसे नाव दया हाँ प्रोग्राम तुम्हीं कॉमेंट् करूँ नित्ये paste करूशकता हाँ है example number 10 अता आपन प्रोग्राम पाहू class pattern public static wide main int i,j या ठिकाने आपन दों integer variables declare के लिले है for i is equal to 65 i is less than or equal to 69 i double plus तर integer variables declare के लिले आसल तर तो variable आपन डायरेक्ली for look मुदे वापर शकतो तो for look मुदे याला पर declare करने चे आवशकता नहीं for i is equal to 65 i is less than or equal to 69 i double plus तर अपन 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 हाज़ लूप है 65 पासुन 69 परेंत रन करतो अणि त्यान अंतर inner loop for j is equal to 65 j is less than or equal to i तो या ठिकाने i चीजी वेल्लिवासेल इजशे जशे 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 चेंज हो जाईल ती वेल्यू चेंज हालीली वेल्यू अपने या inner loop मुदे आपर ताईल अणि ते जो executable statement आए ते आहे system.out.print ch ar of j तर या ठिकाने आपन जेची जी वेल्यू असेल ती प्रिंट करतो जेची अपर वेल्यू ती अपने आए पसुन मुदे तर पहरेंदा आपने आला j 65 मुदे दूसरेंदा 65 आणि 66 मुदे दोन करेक्टरस ही ते प्रिंट होती तीसरेंदा 65, 66 आणि 67 मुदे आसे पाच केरेक्टरस अपने इते प्रिंट करू शक्तो त्यान अंतर या लूप चे बाहर आपन system.out.println ये statement हो लिल्या है अता आपन हा प्रोग्राम रन करूँ पाहू class save compile class compiled no syntax errors अता आपन हे पीज ग्लोज करू अनि पैटर्न वो राइट क्लिक करू अनि वाइड मेन सेलेक् तर अपनला पैटर्न या ठीका नी प्रिंट जालेला दिसनील तर तुमी लूप मधिल आईचे जा वैल्यू जाएट त्या चेंज करूं पाहा अनि विवल्या लेटर्स पासुन पैटर्न्स तैयार कूं प्रयोग करूं पाहा ता पनाचे श्यवट चे एक्जांपल पाहू तो क्या है एक्जांपल नंबर टेन रृट ये प्रॉग्रामीं जावा टू प्रिंट जे पैटर्न अ, बी, बी, सी, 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 डी, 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 ी, ई, ऑी, ए, तर हाव जो पैटर्न है या शाट या पन यह पुर भी ले लेला प्रोग्राम मों जो अप्रूश अक तो फक्त तो मदे दो ठीकानिया अपने आला बदल करें चे इंटीजर i, j for i is equal to 65 i is less than or equal to 69 i double plus for j is equal to 65 j is less than or equal to i j double plus system dot dot print chr of j तर अपन पुर्वी चा प्रोग्राम मदे j ला करेक्टर मदे कनवर्ट के लिया होते तर अपन आएला के लिया करेक्टर मदे कनवर्ट करू तर पहला इट्रेशन मदे जहां i 65 हो सेल तेहां अपने यह इत्वे देल डूसरा इट्रेशन मदे एकस कैरेक्टर हाँ इंक्रिमेंटली प्रिंट हो जाए अति या ठीकानी जी प्रिंट एलें मंजे लाइन जिया है ती आपन या स्टेटमेंट चा नंतर लगे चास लिगू तो आजो क्लोजिंग ब्रैकेट चा अधी आपन सिस्टिम डॉट रॉट प्रिंटलन लिगू अथा आप लेला ही दोनोस मदल कराई चे हाँ पैटर्न डिस्प्ले करने सथी अथा ब्लू जे चे कंपाईलर उपन करा अनि तचा मदे न्यू क्लास वर क्लिक करा अनि त्या प्रोग्राम ला पैटर्न टू असे नाव दया हाँ प्रोग्राम तुम्ही या वीडियो चा खाली कॉ इस अषिश्टीफाईव यह यह पुर्वीचच अजो प्रोग्राम हताँ तो आपन जसे जटसा याठी कनी वापरतो है फक्त याठी कनी दोन चेंजर्श अबन करतो है इनर लूप मह दे आपन किरेक्टर ऐफ जे चा जागी किरेक्टर आफ आइ लितो अनि यह जे संपाइल्ड नो सिंटेक्स सिरार्स पेज ग्लोज करू अणि पैटर्न टूव राइट क्लिक करून वाइड मेन सेलेक्ट करू तर याठी कनी आपके ला हाजो पैटर्न नहेतो दिसीननतो तर फ्वार लूप मतले जे नंबर्स है ते नंबर्स चेंज करून तुमी विवल्या आक्षरांचे पैटर्न्स तैयार करून प्रयोकरू पहुशकता